Good evening friends, welcome to my YouTube channel. स्वागत है आपका मेरी आज की इस न्यू अपडेट में। तो आज की जो अपडेट निकाली गई है GRSE की तरफ से निकाली गई है और GRSE की तरफ से काफी अच्छी आपके लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। GRSE यानी कि Garden Reach Shipbuilder and Engineering Limited की तरफ से रिक्रूटमेंट Notification आउट किया गया है, जिसमें कि फ्रेशर कैंडिडेट भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, अगर आपने डिग्री कर रखी है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखी है, काफी अच्छी आपके लिए यहाँ पे वैकेंसीज निकाली गई हैं। उसके अलावा हम यहाँ पे बात करें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, फॉर्म को अप्लाई कैसे करना है, सारा डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती है इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो इसी के साथ में आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। अगर हम यहाँ पे बात करें इनके ऑफिशियल नोटिस की, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये Garden Reach Shipbuilder and Engineer Limited की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है। एंड अगर हम यहाँ पे बात करें GRSE की, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर आती है, जिसका कि आप यहाँ पे Notification नंबर भी देख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट Notification नंबर आपको प्रोवाइड किए गए हैं। एंड अगर हम यहाँ पे वैकेंसीज की बात करें, जिसकी स्टार्टिंग डेट जो रहेगी यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए 29 नवंबर 2021 रहेगी। एंड यहाँ पे जो क्लोजिंग डेट रहने वाली है 19 दिसंबर 2021 की यहाँ पे क्लोजिंग डेट रहेगी। इसमें जो आपके लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो फर्स्ट पोस्ट यहाँ पे रहेगी सुपरवाइजर की रहेगी, जिसमें कि एस वन ग्रेड की वैकेंसी निकाली गई है और ये fixed term के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे वैकेंसी निकाली गई है। थ्री इयर्स के लिए आपकी यहाँ पे वैकेंसी रहेगी, जो कि आपकी एक्सटेंड कर दी जाएगी टू ईयर से थ्री इयर्स में। उसके अलावा जो यहाँ पे पे स्केल आपका रहेगा तेईस आठ सौ से लेके यहाँ पे तिरासी तीन सौ तक आपका रहने वाला है, जिसमें मैक्सिमम एज आपकी ट्वेंटी एट यहाँ पे रखी गई है। जो नंबर ऑफ पोस्ट आपकी डिसिप्लिन में रहेंगी, एडमिन एंड एचआर में आपकी फोर पोस्ट रहेंगी, फाइनेंस में आपकी टू पोस्ट यहाँ पे रहेंगी। इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है, ग्रेजुएट आप यहाँ पे होने चाहिए, विद डिप्लोमा आपका पोस्ट ग्रेजुएशन का डिप्लोमा आपने कर रखा है विद मिनिमम वन ईयर्स ड्यूरेशन का, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यहाँ पे बैचलर डिग्री वाले हैं वो भी यहाँ पे एलिजिबल होंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। जिस भी कैंडिडेट ने बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का, बिजनेस मैनेजमेंट का कोर्स कर रखा है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके यहाँ पे होने चाहिए। उसके अलावा fifty percent, fifty five percent marks जो आपके रहेंगे वो आपके एस टी, ओबीसी, उसके अलावा यहाँ पे एस सी कैंडिडेट्स वालों के लिए यहाँ पर रहने वाले हैं। अगर बात करें यहाँ पे एक्सपीरियंस की, तो विदाउट एक्सपीरियंस आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जो फाइनेंस की पोस्ट रहेगी इसमें ग्रेजुएट अगर आप हैं तो अप्लाई आप कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा कर रखा है वन ईयर्स का फाइनेंस इक्विवेलेंट में, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सी एम ए कर रखा है, सी ए कर रखी है, एम कॉम कर रखी है, तब आप यहाँ पे एलिजिबल हैं। नेक्स्ट बात करें मटेरियल आपके मैनेजमेंट में, यहाँ पे वन पोस्ट रहेगी, जहाँ पे डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग में आपका यहाँ पे होना चाहिए, विद ग्रेजुएट डिप्लोमा आपका यहाँ पे होना चाहिए मटेरियल मैनेजमेंट का।
सप्लाई चेन मैनेजमेंट का, उसके अलावा लॉजिस्टिक मैनेजमेंट का, तो अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अदर बात करें ग्रेजुएट अगर आप हैं एनी डिसिप्लिन से, ग्रेजुएट डिप्लोमा आपके पास है मटेरियल मैनेजमेंट का, सप्लाई चेन का, मैनेजमेंट का, लॉजिस्टिक मैनेजमेंट का, तो अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके यहाँ पर होने चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट रहेगी पेंटर की, जिसमें आपकी वन पोस्ट रहेगी। डिप्लोमा इन केमिकल इंजीनियर, उसके अलावा पेंट टेक्नोलॉजी का कर रखा है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ में अप्लाई कर सकते हैं फ्रेशर कैंडिडेट। नेवल आर्किटेक्टर के लिए तीन पोस्ट रहेंगी, दो पोस्ट आपकी अनरिजर्व रहेंगी, ओबीसी के लिए वन पोस्ट रहेगी। डिप्लोमा आपका नेवल आर्किटेक्टर का होना चाहिए, शिप बिल्डिंग का कर रखा है, नेवल आर्किटेक्टर का, ओशियन इंजीनियरिंग का, नेवल आर्किटेक्टर एंड आपका मैरीन इंजीनियरिंग का कर रखा है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके यहाँ पे होने चाहिए। नेक्स्ट पोस्ट रहेगी सिक्योरिटी में, टू पोस्ट रहेंगी, यहाँ पे ग्रेजुएशन आपकी मांगी गई है, विद डिप्लोमा आपका सिक्योरिटी मैनेजमेंट का यहाँ पर होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ में। नेक्स्ट आपकी पोस्ट रहेगी जो रहेगी यहाँ पे Design Assistant की, यहाँ पे सुपरवाइजर की पोस्ट रहेगी, एस वन ग्रेड की रहेगी। इसमें भी आपकी सैलरी सेम रहने वाली है, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी एट आपकी मैक्सिमम एज रहेगी। इलेक्ट्रॉनिक्स की यहाँ पे वन पोस्ट रहेगी एंड सिविल की आपकी वन पोस्ट रहेगी। इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग का डिप्लोमा होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ में। उसके अलावा यहाँ पे डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग का आपके पास होना चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ में, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आपको ऑटोकैड का नॉलेज होना चाहिए। बाकी आप फ्रेशर कैंडिडेट भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अदर बात करें एज रिलैक्सेशन की, एज पर रूल आपको एज रिलैक्सेशन दी जाएगी। उसके अलावा जो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस रहेंगी वो मैंने सारी आपको बता दी हैं। जो भी आपके डिसिप्लिन रहने वाले हैं नेवल आर्किटेक्चर में वो आपके यहाँ पे एलिजिबल होंगे। सिविल में आपकी civil and civil structure and structure engineering आपके यहाँ पे रहने वाले हैं। उसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें आपके जो आपका प्लेस एंड पोस्टिंग रहेगा, तो आपका जो प्लेस रहेगा वो आपका डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर, जहाँ पे भी इनको रिक्वायरमेंट होगी तो वो आपको वहाँ पे भेज सकते हैं इनके यूनिट्स में या इनके ऑफिस में। उसके आगे बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, जो सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है रिटन टेस्ट रहेगा, प्रैक्टिकल टेस्ट आपका लिया जाएगा सुपरवाइजर की एस वन की पोस्ट के लिए। जो रिटन टेस्ट रहेगा हंड्रेड मार्क्स का रहने वाला है, इसमें जो आपका टेस्ट लिया जाएगा वो आपका कोलकाता में आपका लिया जाएगा। अदर बात करें यहाँ पे रिटन टेस्ट की, तो यहाँ पर आपके लिए जो ऑनलाइन सबमिशन करोगे उसमें आपका जो भी आपका रिटन टेस्ट रहेगा उसमें आपका सेंटर जो रहेगा वो आपका कोलकाता रखा गया है। कोई भी आपको टी ए डी ए यहाँ पे नहीं दिया जाएगा टेस्ट को अपेयर करने के लिए। उसके अलावा जो पैटर्न रहेगा रिटन टेस्ट का वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। पार्ट वन में ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा टेंथ स्टैंडर्ड का, जिसमें general knowledge, aptitude, mental ability, data analysis, English, numerical ability, reasoning आपके ट्वेंटी क्वेश्चन रहने वाले हैं ट्वेंटी मार्क्स के। उसके अलावा पार्ट बी में आपका इंजीनियरिंग डिसिप्लिन से रहेगा, एटी क्वेश्चन रहेंगे, H R and admin finance, उसके अलावा मटेरियल मैनेजमेंट सिक्योरिटी से। उसके अलावा जो यहाँ पर आपका रिमार्क्स दिया गया है जिसमें कि ड्यूरेशन आपकी जो रहेगी रिटन टेस्ट की वो आपकी टू आवर्स की रहने वाली है। पेपर जो रहेगा बाई लैंग्वेज रहेगा हिंदी एंड इंग्लिश में। Objective type and multiple choice questions आपके यहाँ पे रहने वाले हैं। टोटल हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्जाम यहाँ पे रहेगा।
अदर बात करें यहाँ पे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपके यहाँ पे रिजर्वेशन रहने वाली हैं एज पर रूल आपको यहाँ पे दी जाएंगी, जो भी आपकी रिजर्वेशन यहाँ पे रहेंगी। उसके अलावा जो एप्लीकेशन प्रोसीजर रहेगा, ऑनलाइन मोड से आपको फॉर्म को अप्लाई करना पड़ेगा। आप इनकी Official Website के थ्रू जाकर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, डायरेक्टली वहां से जाके भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है वो उसकी स्कैन कॉपी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस, जो भी आपके सर्टिफिकेट्स रहेंगे वो भी आपको यहाँ पे साथ में सेंड करने हैं। आपको हार्ड कॉपी यहाँ पे सेंड करनी है, जो कि आप इनके ऑफिशियल एड्रेस आपको यहाँ पे दिए गए हैं, इसके ऊपर आपको सेंड करनी। GRSE की जो आपकी एप्लीकेशन फॉर्म निकलेगा उसके साथ में आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में फीस का चालान भी लगाना है और सारे आपको डॉक्यूमेंट्स अटैच करके इनके एड्रेस के ऊपर भेज देने हैं। यहाँ पर आपको एड्रेस मेंशन किया गया है और सभी जो कॉपीज़ आपकी रहेंगी वो सेल्फ टेस्टेड आपकी यहाँ पे होनी चाहिए। उसके अलावा हम यहाँ पर बात करें आगे, हम यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी फोर सेवेंटी वन रुपीज़ आपके रहने वाले हैं टोटल चार्जेस, जिसमें फोर हंड्रेड रुपीज़ आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। बैंक चार्जेस आपके सेवेंटी वन रुपीज़ यहाँ पे रहने वाले हैं। जो आपका चालान रहेगा बैंक चालान के थ्रू आपको डिपॉजिट करना है, जो कि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चालान बनवा सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे जो आपके S C S T O B C P W D candidates, sorry यहाँ पे पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स जो रहेंगे, S C S T and P W D candidates, उनके लिए यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रहेगी। एंड अगर हम यहाँ पे बात करें आपके जनरल इन्फॉर्मेशन के बारे में, तो यहाँ पे जो आपका रिटन टेस्ट दिया गया है वो टेंटेटिवली आपका जो हेड किया जाएगा टू जनवरी 2022 को यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो यहाँ पे स्टार्टिंग डेट आपकी 29 नवंबर 2021 रहेगी एंड आपकी जो लास्ट डेट रहेगी 19 दिसंबर 2021 रहेगी। जो आपकी फ़ीस की डेट दी गई है वो आपकी 21 दिसंबर 2021 दी गई है। उसके अलावा जो हार्ड कॉपी को सेंड करने की एंड वहाँ पर पहुँचने की जो आपकी डेट लास्ट रहने वाली है 28 दिसंबर 2021 रहेगी। बाकी आपकी टेंटेटिव डेट आपके रिटन टेस्ट के लिए यहाँ पे जो कोलकाता में कंडक्ट करवाया जाएगा वो आपकी 2 जनवरी 2022 यहाँ पे रखी गई है। बाकी की आपको रिटन टेस्ट के रिजल्ट की डिक्लेयर कर दी जाएगी, वो आपको यहाँ पे अनाउंस कर दी जाएगी बाद में। And practical and trade test के लिए आपको जो बुलाया जाएगा उसकी भी डेट आपको बाद में अनाउंस कर दी जाएगी। तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छी अपडेट आपके लिए आई है। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है वो फॉर्म को अप्लाई कर लें। इसका ऑफिशियल नोटिस आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप जी के वाई दिनेश सर पे मिल जाएगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके आप फॉर्म को भी अप्लाई कर सकते हैं एंड वहां से जाके आप जो है वो मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए आप मेरे चैनल पे जुड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको daily latest job update provide की जाती हैं ऑफिशियल नोटिस के साथ में। और वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.